कि इंटरनेट इस फुल अफ प्रो साइंस फेक नॉलेज्ज हाफ इंफरमेशन और प्रोपागेंड़ यौर क्वेस्ट ऑफ रिलाबल ऑथेंटिक हेल्थ इंपरमेशन इंद्स है तो सब्सक्राइब इस चैनल एपका स्वागत है एक बार फिर दोस्तो जैसा कि आप जानते है हम हेल्थ और हेल्थ के बारे में वीडियोज बनाते हैं और सारे वीडियोज हमारे ऑथेंटिक वेरिफाइड होते हैं US National Medical Library से लिए जाते हैं सारी डाटा जानकारी हमने कई बार सेक्शवल हेल्थ को डिसकस किया है हमने स्पर्म काउट लोग स्पर्म काउट और कैसे कैसे उसके factors हैं, उसके फुल सीरीज बनाई है, premature ejaculation, erectile dysfunction, night falls, etc., etc., सब पे videos हैं, तो questions बहुत आते हैं, कई live videos हमारे में questions आते हैं about pre-come, और कई live video में questions और even comment section में question आते हैं, pre-ejaculate या pre-come का, just during sexual injury, या फिर थोड़ा सा arouse होके, या लड़की के पास, या किसी के पास जाके थोड़ा सा, उसमें से fluid आ जाता है, तो वो क्या है, वो क्यूं है, ये कैसे हैं, ये कोई बिमारी है, मुझे infection तो नहीं है, मैं बिमार तो नहीं हूँ, मैं मर तो नहीं जाऊंगा, ऐते बहुत सारे चिंता जनक ख्याल, बहुत सारे लोगों के मन में आते हैं, और ये छोटे से लेके, बच्चों से लेके, बड़ों तक सब के मन में आते हैं, तो इसलिए ये वीडियो ज़रूरी है, आपको देखना भी और शेयर करना भी, इसमें कोई शरम की बात नहीं है, इसकी नॉलेज डिसकस करना बहुत ज़रूरी है, हम नहीं करेंगे तो बच्चे आपस में ज़रूर करते हैं, और उल्टी सीदी बाते शेयर करते हैं, इसलिए इसलिए अपके अंदर, मेल्स के अंदर एक ग्लैंड होता है, जिसका नाम है कूपर्स ग्लैंड, इसको और बी एक नाम से जैसे बल्बो यूरित्रा ग्लैंड कहते हैं, ये ग्लैंड उसे बनाता है, प्रीकम ये बिल्कुल एक क्लियर, कलरलेस, बिना कलर का फ्लूइड होता है, विश्यस फ्लूइड ये आता है उसमें से निकल के आपके यूरित्रा से, सेम पाथवे जहां से आपके सी sexually aroused होते हो जब भी आपको sexual feeling होती है तब ठीक है arousal हुआ वो निकलेगा क्यों निकलेगा क्या purpose है इसका इसका purpose पहले तो component देखते हैं है क्या यह बहुत similar है semen के जैसे होता है actual semen लेकिन इसमें कुछ chemical differences होते हैं और sperm ना के बराबर होते हैं कई बार नहीं होते हैं कई बार dead sperms होते हैं कई बहुत ही low sperms हो सकते हैं ठीक और इसकी quantity भी vary करती है किसी-किसी में सिर्फ 2-4 बूंदे निकलेंगी किसी-किसी में एक आद ml किसी में पूरी चमज भरके निकल सकता है इसका उदेश क्या है क्यों निकलता है यह sexual intercourse से पहले या just arouse हो जाने पर जैसे आप arouse होते हैं आपके mind को तो नहीं पता कि आप sex करने वाले हो या नहीं उसको बस arouseल समझ में आता है और यह involuntary involuntary चीज है कि pre-cum pre-ejaculate निकल आता है और जादातर लोग इसे notice भी नहीं करते हैं उन्हें पता भी नहीं चलता यह निकला इसका उदेश क्या है यह निकलता है और यह path साफ करता है आपके urethra आपके पिशाब की नली को साफ करता है उसमें अगर कई आपने पहले urine किया तो urine साफ करके urine acidic होता है acidic urine की path को alkaline करता है lubricate भी करता है उस path को ताकि जो semen है वो आराम से निकल पाए और जादा से जादा sperms सर्वाइव कर पाएं जादा से जादा sperms वहाँ जा पाए और pregnancy के chances बढ़ें acid neutralizer भी है यहाँ तक की vagina में जाके vagina जो की जिसका भी environment acidic होता है वहाँ जाके भी ये acidity को neutralize करता है क्योंकि sperms को neutral environment में जीना basically उनकी life बढ़ जाती है तो वो और जादा उनके survival chances बढ़ेंगे right so इसी लिए जब भी आप arouse होंगे जब भी आप मान लिजे four play करेंगे masturbate करेंगे sexual intercourse करने जाएंगे या किसी भी प्रकार के इस तरह के activity involved होंगे तो आपको pre-come आ सकता है ये बहुत ही normal आता ही है बलके कई लोगों को पता नहीं चलेगा और थोड़े बहुत लोगों को प आपका semen कम बहुत ही ज़ादा हो रहा है बहुत ज़ादा pre-come हो रहा है अती अमाउंट में तो हो सकता है कि आपकी pant गीली हो जाए तो ऐसे situation में embarrassment से और irritation से आप थोड़े से उखलाए सकते हैं दिक्कत हो सकती है तो उस situations में कुछ medications दी जा सकती है जैसे कि DHT blockers जैसे आपके 5-alpha reductase inhibitors जैसे finasteride उसमें भी कुछ satisfactory results मिल जाते हैं बेसिकलिए आपके testosterone ही block होते हैं तो बेसिकलिए आपके sexual desires थोड़े कम हो जाते हैं तो वो भी कम हो जाता है अब आप सवाल आता है क्या pre-come से कई लोगों के दिमाग में सवाल आता है क्या कभी pre-come से pregnant हो सकती है female जी हा हो सकते हैं pre-ejaculate या pre-come में वैसे तो बहुत कम या ना के बराबर sperms होते हैं लेकिन ऐसे कई cases देखे गए हैं जब pre-come में ही females pregnant हुई है so that's why it's possible right एक चीज़ है coitus interruptus जिसमें आप just ejaculation के पहले जो आपका पीनेसर से बहार निकाल लेते हो तो ejaculation बहार करते हो तो आप सोचते हैं कि pregnancy नहीं हो सकती लेकिन फिर भी pre-come अंदर जा चुका है तो pre-come में कुछ sperm हो सकते हैं और उसी समय अगर female की ovulation का time है तो हो सकता है कि वो pregnant हो जाए इसलिए आपको अगर pregnancy नहीं चाहिए तो हमेशा हमेशा condom का इस्तवाल जरूर करना चाहिए remember this तो यह सारी जानकारी हुई pre-come के बारे में यह कोई बिमारी नहीं है कोई infection नहीं है unless and until आपको जलन भी हो रही है दर्द भी हो रहा है गंदी बदबू भी आ रही है और वो बहुत ही dark और white रंग का बहुत गाड़ा-गाड़ा fluid आता ही जा रहा है तो फिर वो infection हो सकता है वरना नहीं यह बहुत normal clear fluid है कोई दिक्कत नहीं है उसमें चिंता मत करिये और खुश रहिए knowledge important है सही knowledge important है इसलिए sexual knowledge अरजित जरूर करिये बाकी सारे वीडियो sexual health के जरूर देखेगा और share जरूर करिये it's important इसमें कोई शरम की बात नहीं है इसे discuss अकर आप खुद नहीं कर होगे तो आपके friends आपके बच्चे दूसरे के साथ discuss करके गलत बाते सीखेंगे तो इसलिए सही knowledge discuss जरूर करिये doesn't matter कोई शरम की बात नहीं है इसमें so I am Dr. Paramjir you are watching Dr. Education stay connected stay healthy